नमस्ते, आप सबका welcome है Simran Ki Rasoi में।
आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ एकदम कुरकुरे मज़ेदार सोयाबीन के पकौड़े, यानी कि सोया चंक्स के पकौड़े। ये इतने बढ़िया लगते हैं, स्टार्टर के तौर पर खा सकते हैं। कोई भी घर पर पार्टी है या फिर सूप बनाए तो उसके साइड में ये बना ले, काफ़ी चटपटे मज़ेदार कुरकुरे पकौड़े हैं ये। तो उसके लिए मैंने गैस को ऑन कर लिया, कढ़ाई रख दी और इसमें मैंने दो ग्लास पानी डाल दिया है। जैसे ही गर्म हो जाए ना तो इसके अंदर हम डालेंगे एक कप सोया बड़ी, आप क्या बोलते हैं इसे सोया चंक्स बोलते हैं, काफ़ी लोग इसे सोयाबीन बोलते हैं, ये डाल देंगे और इसे हम तीन से चार मिनट के लिए अच्छे से पकाएंगे ताकि ये सॉफ्ट हो जाए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं तीन से चार मिनट हो गए हैं और सोयाबीन अच्छे से पक गई है। तो इसे हमें देखिए छन्नी में इस तरह से निकाल लेना है। अब सोयाबीन के पकौड़े हमें तलने हैं तो उसके लिए देखिए यहाँ पर मैंने तेल गरम करने रख दिया है और ये बिना बेसन के पकौड़े हैं, काफ़ी कुरकुरे और टेस्टी लगते हैं। एक बाउल में ये पकी हुई सोयाबीन आपको डाल देनी है, साथ ही साथ दो चम्मच मैदा और एक चम्मच कॉर्नफ्लोर डाल देना है। इसी के साथ एक चौथाई चम्मच अदरक लहसुन की पेस्ट, स्वाद के अनुसार नमक, आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर और ना अच्छे से इन सभी को आपको इस तरह से मिक्स कर लेना है। अब देखिए ये जो सोयाबीन यानी कि सोया चंक्स है, इस पर ये सारी अच्छे से चीज़ें चिपक जाए जो हमने मैदा, कॉर्नफ्लोर, मसाले डाले, उसके लिए दो से तीन चम्मच जितना पानी इस तरह से डालें और अच्छे से मिला लें तो सारी चीज़ें अच्छे से चिपक जाएगी। देखिए कुछ इस तरह से होना चाहिए। उसके बाद अच्छे गरम तेल में, ध्यान रखिएगा तेल पहले, पहले से गरम करने रख दीजिएगा। अच्छे गरम तेल में एक एक करते इस तरह से ये सोयाबीन डालती जानी है और ये एकदम कुरकुरी क्रिस्पी हो जाए तब तक इसे आपको फ्राई कर लेना है, यानी कि तल लेना है। सच बता रही हूँ, कोई भी आपको शाम की छोटी भूख में इसे बना सकते हैं या फिर ना कुछ चटपटा खाने का मन कर रहा है, स्टार्टर घर पे किटी पार्टी है, तब आप ये बनाएं। बहुत ही टेस्टी चटपटी बहुत ही कुरकुरी लगते हैं ये पकौड़े। देखिए इसी तरह से बाकी बचे पकौड़े भी हम बना लेंगे। इसमें सिर्फ एक बात का ध्यान रखना है, वो ये कि इसके लिए अच्छा गर्म तेल होना चाहिए। अगर भूल से भी आपने ठंडे तेल में डाल दिया ना तो सोयाबीन के अंदर पूरा ये जो तेल है वो चला जाएगा और खाने में ये बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा। तो इस बात का ध्यान रखिएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं सारे के सारे पकौड़े अच्छे से मैंने तल लिए, देख सकते हैं कितने कुरकुरे कितने मज़ेदार हैं। आप इसे चाय के साथ लें और आपको तो पता ही है सोयाबीन तो वैसे भी प्रोटीन से भरपूर होती है। चाय के साथ ले या कोई भी चटनी या केचप के साथ बहुत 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 ही बढ़िया लगता है। तो ट्राई कीजिए और जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you for watching.